Hello everyone, welcome back to your kids seven public school online classes. मैं शालिनी त्यागी, आपकी हिंदी विषय अध्यापिका। आपने अपनी जो पहली हिंदी की क्लास थी उसमें एनसीईआरटी बुक रिमझिम पाठ्य पुस्तक कक्षा दो पाठ पाँच प्रकरण क्या था हमारा, दोस्त की मदद। ठीक है, ये चैप्टर हमने कल इसकी रीडिंग की थी। आज हम इसका बुक वर्क जो है बुक में फिल करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पेज नंबर उनतीस पे देख लेते हैं। आपका बुक वर्क स्टार्ट है कछुआ चाल से। ठीक है ना, कछुआ बहुत धीरे धीरे चलता है, इसलिए जो बहुत धीरे चलता है उसके लिए हम कहते हैं कि वह कछुए की तरह चलता है। ठीक है, जब बहुत धीरे धीरे कोई चलता है तो आपने देखा होगा अक्सर बोल देते हैं कि देखो ये कछुए की तरह चल रहा है या कछुए की तरह चलता है। तो इसी तरीके से अब आपको बताना है कि अब बताओ इनके लिए आप क्या कहेंगे। जो बहुत तेज दौड़ता हो, ठीक है, बहुत तेज भागता हो, तो जो आपको पता है सबसे तेज कौन भागता है, घोड़ा। ठीक है, घोड़ा, तो क्या लिख देंगे यहाँ पे, वह घोड़े की तरह भागता है। इसके बाद में जो बहुत अच्छा तैराक हो, जो बहुत अच्छा तैराक होता है, मछली है, आप जानते हैं कि जो मछली होती है बहुत तैरती है वो, तो यहाँ पे आ जाएगा वह मछली की तरह तैरता है, क्योंकि मछली तैरती है पानी में। तो उसको जो है आप अपने बुक में फिल करेंगे। इसके बाद पेज नंबर तीस पे देख लेते हैं, आपका बुक वर्क दिया गया है एक से अनेक। ठीक है ना, इन्होंने पूछा है कि एक से अनेक बनाना है। एक चीज दी है इन्होंने यहाँ पे, जैसे एक कपड़ा दिया है तो हमें अनेक बनाने हैं। जैसे कि इन्होंने बोला कि एक कछुआ पानी से बाहर निकला, फिर तीन कछुए पानी से बाहर निकले। तो इस तरीके से बताना है। यहाँ पे देखो एक है संख्या जो है, एक है कछुआ आपका, ठीक है, फिर यहाँ पे जो है तीन हो गए, तीन है कछुए। तो इसी तरीके से जो है इस हमें एक से अनेक बनाना है। ओके, शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लीजिए, देखो यहाँ पे दिया है इन्होंने एक कपड़ा, फिर इन्होंने संख्या दे दी है तीन, तो इसलिए हम क्या कर देंगे यहाँ पे कपड़े। फिर उन्होंने दिया है एक रुपया, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने संख्या दी है पंद्रह है, तो यहाँ पे आ जाएगा रुपए।
इसके बाद में इन्होंने दिया है एक खंबा, एक है खंबा, हमें बहुत सारे बनाने हैं, अनेक बनाने हैं, इन्होंने संख्या चार दी है तो इसलिए क्या आ जाएगा, खंबे। इसके बाद में नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे दिया गया आपकी बुक में एक पौधा, ठीक है ना। फिर इन्होंने संख्या दी है आठ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पौधे। फिर नेक्स्ट है आपका एक पतीला, फिर देखो दो संख्या दी है इन्होंने और यहाँ पे पतीले आ जाएगा। फिर नेक्स्ट है इन्होंने दिया है एक संतरा, फिर है देखो संख्या दे दी दस और ये दस संतरे। तो इस तरीके से आप जो है इसको अपनी बुक में जो है फिल कीजिएगा। इसके बाद पेज नंबर जो है आपका पेज नंबर इकतीस पे बुक वर्क दिया गया है, इसको फिल करेंगे। सबसे पहले देखो इन्होंने दिया है कि बताओ ऐसे कौन कौन चलता है। देखो फुदक फुदक के कौन चलता है, आपकी जो कोयल और मैना चिड़िया होती हैं ये फुदक फुदक के चलती हैं। इसके बाद में देख लेंगे चौकड़ी भरकर, चौकड़ी भरकर कौन चलता है, हिरन और गाय का बछड़ा। उसके बाद में छलांग मारकर कौन चलता है, कंगारू और तेंदुआ। रेंग रेंग कर कौन चलता है, आपने देखा होगा सांप जो है और जो केंचुआ होता है ये रेंग रेंग कर चलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं। देखो बेटा ये इन्होंने कहा है कि मुलायम और नरम, ठीक है, हमें बताना है कि कौन सी चीज़ें मुलायम होती है और कौन सी नरम होती है। लोमड़ी ने तेंदुए को बताया था कि पानी में जो है फेंकने से कछुए का जो खोल है वह मुलायम हो जाएगा। नीचे लिखी चीज़ों में से कौन कौन सी चीज़ें पानी में फेंकने से जो है मुलायम हो जाएंगी, सही जगह पे लिखो। तो इन्होंने आपको जो है दिया है, ठीक है, ये आपका इसमें बॉक्स के अंदर है, ये दिया गया है, तो आपको बताना है इसमें कि कौन सी चीज़ें जो हैं मुलायम होगी और कौन सी नहीं। तो देख लेते हैं इसमें सबसे पहले मुलायम हो जाएंगी और जो मुलायम नहीं होंगी, दो आपको जो है इसमें टेबल दी गई है, इस, इसके अंदर आपको लिखना है। सबसे पहले देख लेते हैं, देखो जो आपकी कागज़ है मुलायम है, मुलायम हो जाता है पानी में डालने से। लकड़ी है, लकड़ी नहीं होती मुलायम, ठीक है, तो ये कागज़ को यहाँ लिख देंगे आप और लकड़ी को यहाँ लिख देंगे। इसके बाद में इन्होंने दिया है ग्लास, ग्लास भी जो है पानी में डालने से मुलायम नहीं होता, तो ग्लास यहाँ पे आ जाएगा। फिर इसके बाद इन्होंने दिया है रोटी, रोटी मुलायम हो जाती है तो रोटी यहाँ आ जाएगी। इसके बाद में इन्होंने दिया है बिस्किट, ठीक है, बिस्किट पे पानी में डालने से मुलायम हो जाता है, इसलिए हमने बिस्किट को यहाँ पे लिख दिया।
फिर उन्होंने दिया है कि प्लेट, जो प्लेट होती है पानी में डालने से वो जो क्या क्या होता है उसको जो है प्लेट मुलायम नहीं होगी, तो इसको इसलिए जो है प्लेट को हमने यहाँ पे लिख दिया। फिर इसके बाद में आपका आता है मोम। मोम जो है पानी में डालने से मुलायम नहीं होता, जब उसको आग में आप गर्म करते हैं तभी तो मेल्ट होता है वो, तभी तो पिघल जाता है, तो इसलिए जो ये कायम आ जाएगा ये आपका आएगा मुलायम नहीं होगी में। फिर इसके बाद में रुई, रुई जो है मुलायम हो जाती है पानी में भीगने के बाद, तो ये आ जाएगी आपकी यहाँ पे, और पापड़ भी आपका मुलायम हो जाता है, इसलिए ये आपका जो है मुलायम हो जाएगी में आ जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है इसको अपनी बुक में फिल करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। Thank you everyone for today.